Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे Momentum की। देखिए कल की डेट पे हमने बहुत सारे स्टॉक्स के बारे में बात करी थी कि Momentum पकड़ रहे हैं। आज एक और स्टॉक को समझने की कोशिश करेंगे, साइकिल को समझने की कोशिश करेंगे, बड़े टाइम फ्रेम छोटे टाइम फ्रेम को समझने की कोशिश करेंगे। मल्टी बैगर रिटर्न दे चुका है ये शेयर, क्या फिर Momentum पकड़ रहा है? तो डिटेल में समझते हैं, सीखने की कोशिश करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। और ये रही आपके सामने प्राइस एक्शन सीरीज। रिसेंटली हमने टू पॉइंट सिस्टम के बारे में जिक्र किया था, काफ़ी डिटेल में इसको समझने की कोशिश करी। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सीरीज है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो ज़रूर देखें। हम आपको बार बार एम सिक्सटी करेक्शंस के बारे में और साथ के साथ करेक्शंस और साइकिल्स इनके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से बताने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है जब कहीं पे किसी स्टॉक में साइकिल स्टार्ट होती है। और अभी आपने देखा होगा कल की डेट में जब हम एसी के शेयर्स की बात कर रहे थे, वहाँ पे वोल्टास का एग्जांपल लेके हमने हिटैची के शेयर को समझने की कोशिश करी और हिटैची के शेयर ने एक बहुत बढ़िया रैली आज की डेट में दी और अपने मैं कहूँगा जोन्स पे पहुँचता हुआ हिटैची का शेयर। तो चलिए आगे टाइम फ्रेम पे गर्मियों का है, हिटैची की सेल तो होती ही है और सेल होगी तो यहाँ पे रेवेन्यू में भी सीधे इंपैक्ट देखने को मिलेगा। बिल्कुल लोज पे ही ट्रेड कर रहा था। आज इस स्टॉक का जिक्र करने वाले जहाँ Momentum पकड़ता हुआ देखने को मिल रहा है वो है Laurus Labs. Laurus Labs को हम अभी से नहीं बल्कि थोड़ा टाइम से इसको जो है समझने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि रैली के बाद ये बहुत टाइम से कंसोलिडेट कर रहा है। और आप क्लियरली देख सकते हो एक अच्छा खासा मार्केट कैपिटलाइजेशन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। 440 का प्राइस है और डेट भी कंपनी के ऊपर देखिए और रेवेन्यू और प्रॉफिट ग्रोथ आप क्लियरली देख सकते हो यहाँ पे लॉरस लैब का। लॉरस लैब के चार्ट को देखेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। देखिए जैसा मैंने आपको कहा कि बहुत टाइम से हम इस स्टॉक को देख रहे हैं, ये डेली के साइकिल में है लेकिन कंसोलिडेट कर रहा है। यहाँ पे देखिए बियरिश साइकिल स्टार्ट होगी। मैं आपको क्यों कहता हूँ कि जब भी बियरिश साइकिल स्टार्ट हो जाए, क्योंकि हमें पता नहीं है वो बियरिश साइकिल कितनी लंबी चल सकती है या कितने टाइम तक कंसोलिडेट कर सकती है। आप देख सकते हो 560 के लेवल से ये बियरिश साइकिल इस स्टॉक को कहाँ लेगी, 290 280 के लेवल पे, जो कि अपने आप में बड़ा फॉल आपको देखने को मिल रहा है। आप कहोगे कितना फॉल, अगर आप यहाँ से देखो तो 50% का ये फॉल आपको देखने को मिल रहा है। बुलिश साइकिल स्टार्ट होती है और फिर से ये तीन बार, तीन चार बार यहाँ पे कंसोलिडेशन, अभी एक बिल्कुल रेंज में है और स्टॉक। लेकिन अगर इस बुलिश साइकिल के दौरान देखो पिछले कुछ टाइम की ये कंसोलिडेशन है, ऑलमोस्ट 8-10 महीने की कंसोलिडेशन यहाँ पे देखने को मिल रही है, जिसमें अच्छे खासे वॉल्यूम, एक तो ये बढ़िया वॉल्यूम यहाँ पे देखने को मिला, फिर से एक बढ़िया वॉल्यूम का आज बिल्टअप देखने को मिल रहा है, यानी कि कोई ना कोई लोग यहाँ पे इस पर्टिकुलर स्टॉक में इस साइकिल में भी इंटरेस्ट ले रहे हैं। पिछली साइकिल को आप देख सकते हो कोविड के टाइम में हल्का बेरिश टर्न होके वापस हुई थी और सीधे 80 से 800 तक का सफर इसने तय किया था। बहुत ही जबरदस्त रैली यहाँ पे पोस्ट कोविड यहाँ पे देखने को मिली थी, क्योंकि जो एपीआई सेगमेंट के शेयर थे वो न केवल यही बल्कि और भी शेयर्स जो एपीआई सेगमेंट के थे उनमें वो rally starting phase of the Covid का जो जंप आया था वहीं पे आ गया था, यानी कि 2020 से लेके 2021 तक जो होना था उनमें हो गया। उसके बाद ये स्टॉक्स जो है वो बिल्कुल करेक्शन की मार इन्होंने झेली है। आप क्लियरली देखिए ये ऑलमोस्ट इनको 2021 आप देख सकते हो मई जून 2021 का ये टाइम, और उसके बाद अब कितना टाइम हो चुका है 2021 से 22, 22 से 23, 23 से 24, ऑलमोस्ट तीन साल इन स्टॉक्स को हो चुके हैं कि इस तरीके से कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है इनमें। और अब यहाँ पे एक पॉजिटिविटी, एक पॉजिटिविटी के साथ एक बढ़िया वॉल्यूम के साथ वापसी अगर एक आध दिन कंसोलिडेशन मिल जाए तो मैं कहूँगा आपको लगेगा कि हाँ ये स्टॉक जो है ब्रेकआउट के बाद कंसोलिडेट यहाँ पे कर रहा है और इस स्टॉक से अभी ज़्यादा उम्मीद नहीं करेंगे, ये उम्मीद इससे रहेगी। तो 440 से 740 तक की ये उम्मीद इस स्टॉक से ज़रूर रहेगी, लेकिन यहाँ तक पहुँचने के लिए रास्ते में एक जगह ये रेस्ट यहाँ पे कर सकता है, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेस्ट जोन इस स्टॉक के लिए, जहाँ पे थोड़ा आराम करेगा, थोड़ा एनर्जी गेन करेगा ताकि और आगे Momentum को पकड़ सके। देखिए फिलहाल Momentum पकड़ता हुआ ये स्टॉक। अब देखिए पिछली अभी जो रिसेंट करेक्शन आई थी, जो कि अभी मार्च में करेक्शन एकदम ज़बरदस्त तरीके से फॉल आपको देखने को मिला था, वहाँ पे मिड कैप और स्मॉल कैप में तो बहुत सारे स्टॉक्स ने अपनी साइकिल ही बदल दी थी, यानी कि बुलिश साइकिल में अगर वो थे तो वो बीरिश में जा चुके थे। और अब धीरे धीरे Momentum वापस आ रहा है। तो हम बार बार आपको यही कहते हैं कि इतना इंतजार जब Momentum आता है तो आपको ये जरूर देखना है कि क्या हमारे जो रूल्स हैं वो सेटिस्फाई हो रहे हैं। हमेशा एक रूल बेस्ड अप्रोच जब आप लेते हो, एक प्रोसेस बेस्ड अप्रोच जब आप लेते हो, तो वहाँ पे क्या होता है, अगर चीज़ें उनको फॉलो कर रही है यानी कि उन रूल्स के अकॉर्डिंग चल रही है तब आप एंट्री लेते हो। अगर प्लान फेल हो गया रूल के बेसिस पर, वो प्लान फेल हो गया तो निकल जाता है। इसको आप ये कह सकते हो कि एक सिस्टमेटिक अप्रोच, एक प्रोसेस ओरिएंटेड अप्रोच। और जब भी ये प्रोसेस ओरिएंटेड अप्रोच आप लेते हो तो आप जो इन बिटवीन छोटे मोटे उतार चढ़ाव आते हैं फिर उनसे आप डर जाते, मैं कहूँगा उनसे आप सेफ रहते हो, यानी कि एक बड़े लॉस की जो आपके सामने अलर्ट आता है, डेंजर आता है, उससे आप सेफ रहते हो। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि भाई once the bearish cycle started मुझे इसमें इंटरेस्ट ही नहीं लेना है, मुझे निकल जाना है, और जब बुलिश साइकिल स्टार्ट होगी तो मैं वेट कर सकता हूँ क्योंकि हम बुलिश साइकिल में हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, छोटी छोटी चीज़ें जरूर, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं कहूँगा। आप देखिए क्लियरली Momentum यहाँ पे आता हुआ, और अभी जैसे हमने जीएम ब्रीवरी की भी बात करी, वहाँ पे भी हम इसी तरीके से एक्सपेक्टेशन कर रहे थे कि यार ये वापस ऊपर तो आ गया है। अब कंसोलिडेशन जब मिलता है तो यहाँ पे क्या होता है, इस तरीके से सिचुएशन होती है, फिर ये इस तरीके से रैली देखने को मिलती है, और वहीं पे ये यहाँ पे कंसोलिडेट करती है, फिर ये रैली आपको देखने को मिलती है। तो इसको हम क्या कहते हैं, Momentum बॉक्स कहते हैं इस पर्टिकुलर चीज़ को। अब इसी स्टॉक को मैं अगर बड़े टाइम फ्रेम पे आपको लेके जाऊँ, खास करके वीकली टाइम फ्रेम पर, और उसके में आप आरएसआई और एमएसीडी का इनका सिचुएशन देखोगे तो एमएसीडी का है, यहाँ पे ये Momentum में आया था, आप देख रहे हो ना वीकली का, अभी ये कंसोलिडेट कर रहा है। कंसोलिडेट करते साथ साथ ये एक साइकिल भी आने वाले टाइम पे एक पॉजिटिव यहाँ पे स्टार्ट कर सकता है, जो कि वीकली पे कंसोलिडेट। अब देखिए ये वीकली की कंसोलिडेशन आज से नहीं, पिछले मैं इसको कहूँगा कि अगर आप ज़्यादा नहीं कहोगे तो पिछले एक साल से तो इसी टाइट रेंज, टाइट जोन पे ये कंसोलिडेट कर रहा है। तो उम्मीद जरूर होगी एक पॉजिटिविटी की, लेकिन पॉजिटिविटी की उम्मीद जरूर अगर आप लगाते हो तो साथ में रिस्क मैनेज करना और भी इंपॉर्टेंट जाता है। तो हमारे लिए अगर यहाँ पे एंट्री में लेता हूँ तो मुझे पता है कि भाई इस स्टॉप लॉस के साथ इतने के साथ हम जाएंगे तो इतना टारगेट या फिर ये टारगेट यहाँ पे अचीव करने की कोशिश करेंगे। तो अगेन रिस्क मैनेजमेंट क्या है, की है। अगर मान लो आपने इस साइकिल में एंट्री ली इस स्टॉप लॉस के साथ, देखिए अभी भी आपका कोई भी यहाँ पे प्लान जो है फेल नहीं हुआ। ऑल्दो अगर आपने यहाँ पे entry Lee with stop loss of this, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे entry Lee with stop loss of this, इसीलिए जो स्विंग लोज होते हैं उससे थोड़ा नीचे बफर लेके हम कहते हैं कि स्टॉप लॉस, अगर यहीं पे भी एंट्री ली है देखिए, है ना, तो ये लोज को बिल्कुल इंपॉर्टेंट तरीके से बनाता हुआ और एक कंसोलिडेशन का फॉर्मेशन यहाँ पे देता हुआ ये पर्टिकुलर स्टॉक जिसका नाम है लॉरस लैब, जो पास्ट में क्या दे चुका है, मल्टी बैगर रैली। आप देख सकते हो वीकली चार्ट पे किस तरीके से 80-90 के लेवल से इसने रैली दी थी और एक बड़ी रैली के बाद बड़ी कंसोलिडेशन, इतनी बड़ी गिरावट अगर आप देखोगे इसको लॉग चार्ट से मैं लीनियर चार्ट में लगाऊं तो आपको दिख रहा होगा यार ये तो बहुत बड़ी गिरावट इसमें आई है। और तो जब हम लॉग चार्ट में थे तो हमको नहीं दिखती, क्योंकि लॉग स्केलिंग में जो स्केलिंग होती है यहाँ पर आप देखोगे ये लॉगरिथम वाइज स्केलिंग है और लीनियर चार्ट में यही चीज़ आपको बड़ा फॉल इसलिए दिख रहा है क्योंकि ये स्केलिंग जो है वो लीनियर है यहाँ पे, तो इसलिए बड़ा फॉल आपको देखने को मिल रहा है। तो ये हमने Laurus Labs को समझने की कोशिश करी और इस तरीके से और स्टॉक्स को भी आप देख सकते हो जहाँ पे, क्योंकि इस टाइम पे धीरे धीरे Momentum में आ रहे हैं तो ये साइकिल्स आपको देखने को मिल रही होगी, जहाँ पे ऑलरेडी पॉजिटिव साइकिल्स थी वहाँ पे बढ़िया रैलीज आपको देखने को मिल रही होगी। कई जगह पर स्टॉक बाउंस बैक करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि वहाँ पे 200 एस एम ए रिजेक्शन का भी काम कर सकता है, इसलिए थोड़ा सा अलर्ट जरूर रहे ऐसे स्टॉक से जहाँ पे 200 एस एम ए की बियरिश साइकिल में अब अभी हम हैं और वो एक जंप आपको देखने को मिल रहा है जो कि 200 एस एम ए के आसपास तक आके एक रिजेक्शन का भी काम कर सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यूज है और प्राइस एक्शन की सीरीज आपके लिए ऑलरेडी रेडी है, इसको देखें, समझें, सीखें और प्रैक्टिस जरूर करें। देखिए मैं आपको बार बार कहता हूँ कि प्रैक्टिस के ऊपर फोकस करें, रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर फोकस करें, ये की है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। एंड वीडियो को आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you, thank you for watching the video.